Hello Everyone, Welcome Back to my Channel दोस्तो, आज हम लोग जानने वाले हैं आज का टॉपिक है घरों में ओपन वाइरिंग कैसे कराएं ओपन जो कैसिंग केपिंग वाइरिंग कराते हैं ओख यो कैसे कराएं और कौन सा मेटरियल लगेगा कौन सा मेटरियल कहां पे लगेगा और उसका क्या नाम है ठीक है आज इस वीडियो में हम पूरी जानेंगे तो वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिए कौन सा बक्स कहां लगाना है कौन सा सुइच कहां लगाना है और घरों में कितना रिक्वाइर है कौन सा समान कहां पे लगाना है तो वीडियो देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं दोस्तों यहां पे देख रहे हैं केसिंग केपिंग का जो केसिंग ट्रंकिंग होता है वो है अनेको साइज का आता है यह ओपन ट्रंकिंग है दिवारे को उपर लगाया जाता है ठीक है न ज इस इमेज में देख रहे हैं यहां पर यहां पर जाते हैं यहां पर जाते हैं लगाया जाता है जहां पर जो दो ट्रंकिंग आपस में जॉएंट आप पर जो की एक नीचे के तरप आप ट्रंकिंग लेखा रहे हैं अब हम लोग जानेंगे टी जॉएंट कपिंग टी जॉएंट कहाँ पर लगाते हैं दोस्तों आपके बता दूँए में देख रहे हैं इस इमेंज में अपना ट्रंकी का ही वो लोड़ी बना दिये लेकिन नहीं ऐसे नहीं करना है आप प्रॉपर तरीका से मेटेरियल्स यूज करें आपकी काम पे अफेक्ट आता है ठीक है ना आप अच्छे काम करेंगे तो नेक्स टाइम भी कोई भी देखेगा तो आपको बुलाएगा ठीक है तो आप बिल्कुल अच्छे से काम करें अब हम लोग जान सब्सक्राइब का नाम दिये हैं आप जरूर यह वीडियो लास्ट तक देखें फोर्वे जोएंट कहां लगाते फोर्वे जोएंट वहां होता है जहां चार जो चार ट्रंकिंग जो पाइप है एक साथ जूटता हो वहां पे लगा जादियों कि इस इमेज में देख रहा है आप मेटेरियल्स पुरॉपर यूज करें यहां पर देख रहें बीम के साथ में जो यह ट्रंकिंग गया हुआ है केसिंग के पिंग यहां पर इस्तमाल हुआ है ठीक है तो आप इंटरनल लागा है अभी हम लोग जानेंगे राउंड होल्डर के बारे में ठीक है राउंड ह देख़ाने के लिए लगाते हैं ठीक है ने ठंकते हैं और प्लास्टी फिक्सर फिक्षर वहां लगाती है जहाँ पर बक्स लगानी है पी बीच्टी पाइप बगलानी है बक्स लगानी है जो भी है न तरह यह ड्रिल मारकर और इसको पीट किया जाता है यहार एक अलग- है प्लास्टिक बक्स इसमें होगा हर एक साइज का आता है जो कि है ते नहीं में 34 diesश्य यह ओलग तरीके से आता ठीक है अप वहिवी साइज रेकर है और उन रोडर होल बिधार है जो कि बल्ब को फोल्ट करने के काम आता है ठीक है यह जरूत पड़ेगा मॉडल सुच मॉडल सुच जो है यह अलग-अलग डिफ्रेंस डिफ्रेंस वेका आता है आप अपने रिक्वाइर किसाब से मंगा लिजेगा और फेन सिलिंग फैन जो सेलिंग करेंगाच यह आपको रिक्वाइर करने के पांक्रा को सिलिंग फैन रेगुलेटर की जरुरत पड़ेगी और सब्सक्राइब ट्यूबलेट बता दो एलीडी में भी अब ही आ में आपको लगता है डिजाइनिंग के लिए अच्छा लगता है बेल स्विच बेल स्विच भी रिक्वाइर पड़ेगा आपको घरों में ज़रुवत पड़ेगी ठेक है और कॉल वैल जो की बेल बचता है तो यह साउंड आता है इससे कॉल वैल इसको बोलते हैं ठीक है और स्विची इसे में बेकर के में के काम आता है और में केबल है वहां पे भी हम लगाते हैं इसको चैंज ऑबर जो कि आपके खर में अगर सब्स ऐए तो यह जो बर आप जनेरेटर को स्टार्ट करके और चेंज कर सकते हैं एस्टेर फूड लाइट जो है अगर घर के पूरी बंद देते श्टेर में लाइट लगे रहती है तो रोश नहीं रहती है ठीक है लिटी ब्ल जो है आपने घर के हिसाब से कितना वाट का कहां लगाना है आप कर सकते सकते यह जरूत पड़ेगा आपको घर में और दोर अचिच और में और मैं उट पैनल बोड बड़ भी जरूत पड़ेगी आपको घर में और अगर आप inverter लगाना चाहते हैं सिस्टम तो आप inverter भी घरों में लगा सकते हैं क्योंकि ये पेक अप देगा लाइट वगर जलाना है पांका तो तिन-चार घंटा तो आराम से अगर लाइट नहीं रहते हैं चल जाएगा अगला गर में वीडियो बनाता हूं तो डायरेक्ट आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा ओके दोस्त और आपको बताते हैं इनवर्टर से लेडर में एक वीडियो बनाया हूं आप वीडियो जाकर जरूर देखें इनवर्टर का केनेक्शन कैसे किया जाता है उस वीडियो में पूरी बताया हूं आप वीडियो जरूर देखें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में